एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे अपने चैनल पे बच्चों। और आज का ये जो वीडियो है, या वीडियो तो नहीं कहूँगा, ये पूरी एक सीरीज चलने वाली है जहाँ पे हम बच्चों को ऑब्जेक्टिव से लेके Distinguish Between, Distinguish Between से लेके केस स्टडी और केस स्टडी से लेके हमारे लेटर को बाहर करवाने वाले। क्योंकि अगर आपने SP के पेपर पैटर्न को ध्यान से देखा होगा तो 80 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव में, 80 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव में 34 मार्क्स के क्वेश्चन आंसर्स लिखने हैं, उसके अलावा तो सब एक्स्ट्रा है। जी हाँ, बच्चे गलती कर बैठते हैं कि पूरी टेक्स्ट बुक बाहर करते हैं। हाँ, जब जब हमने देखा है, पूछा है, बच्चों से बात करी है, तो बच्चे क्या बोल रहे हैं, टेक्स्ट बुक पढ़ रहे हैं। अरे भाई जरा रुक जाओ, टेक्स्ट बुक में जरा ध्यान से देखो कि भाई लॉन्ग क्वेश्चन या आंसर ब्रीफ कितने मार्क्स के लिए। बेटा लॉन्ग क्वेश्चन और आंसर ब्रीफ सिर्फ 14 मार्क्स, उसके अलावा जो एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट है वो तो हम छोड़ दे रहे। तो चलिए बने रहिए हमारे साथ पूरे मार्क्स स्कोर करने के लिए। इस वीडियो को एंड तक देखना। ऐसे वीडियो की 3 से 4 सीरीज बनने वाली है जहां पे हम आपको प्योरली Distinguish Between बाहर करवाने वाले हैं, उसके बाद में केस स्टडी पे वर्क करने वाले, उसके बाद में हम हमारे लेटर्स पे स्कोर कराएंगे और 20 मार्क के ऑब्जेक्टिव मैक्सिमम 70-75 मार्क्स तो हमारे यहाँ पे स्कोर हो जाएंगे बच्चों। सो बोर्ड एग्जाम में डट के स्कोर करने के लिए और अपने मार्क्स के रॉकेट लगाने के लिए तैयार हो जाइए। शुरू करते हैं। पहला most important distinguish between with liquid and easy format, that is called as a distinguish between में फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल। जी हाँ बच्चों, क्या ये एग्जाम में आएगा? जी हाँ, बनती कोशिश 101% चैप्टर नंबर 1 और 2 में से आपको मैक्सिमम मार्क्स मिल जाते हैं। तो let's start with the first distinguish between fix capital और वर्किंग कैपिटल। सर सबसे पहला क्वेश्चन होता है बच्चों के माइंड में, सर टाइम मैनेजमेंट क्या होता है, कितने टाइम में हमारा Distinguish Between खत्म हो जाना चाहिए, सर कितने पॉइंट्स लिखने हैं? बेटा ये दोनों सवाल है ना, बहुत कॉमन क्वेश्चन है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये क्वेश्चन वाजबी है, होना चाहिए आपके दिमाग में कि सर हम कितने समय में खत्म कर दे, सर हम कितने टाइम में हमारा लेटर लिख सकते हैं, Distinguish Between लिख सकते हैं। तो एक सिंपल अगर मैं आपको कॉन्सेप्ट लेके चलूँ बेटा कि सर कितने मिनट में क्या होना चाहिए, तो एक लॉजिक आपको बता देता हूँ मैं। सबसे पहले याद रखिए आपका जो डिस्टिंक्शन है, क्वेश्चन नंबर आपका समझो 4 है और डिस्टिंक्शन है या कोई भी क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम में, आपको क्या करना है बेटा, 1 मार्क्स, याद रखना ये मेरा लॉजिक हो, 1 marks is equal to 2 minutes. ये एक रूल अपने लाइफ में बना लो, अपने स्टेटस पे रख लो, हर जगह पे रख लो बेटा। 1 mark is equal to 2 minutes. एक मार्क के लिए आपको 2 मिनट देनी है। कितने मिनट देनी है बेटा? 2 मिनट देनी। अगर मैं 5 पॉइंट लिखता हूं तो मेरे 5 पॉइंट कितने मिनट में होना चाहिए? 10 मिनट में बेटा, यस। और अगर वो 1 मार्क्स है तो 2 मिनट तक मैं यूज कर सकता हूं अपने आप को।
अगर मैं 5 मार्क का क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहा हूँ तो मुझे 10 मिनट में खत्म करना है। अगर 4 मार्क का क्वेश्चन कर रहा हूँ तो वो मुझे 8 मिनट में खत्म करना है। बट साथ ही साथ एक यार रूल रखना, टोटल मार्क्स जितने भी रहेंगे is equal to plus 2 minutes आप कर सकते हो, प्लस 2 मिनट्स। तो अगर आप Distinguish Between लिख रहे हो तो वो 10 मिनट में खत्म हो जाना चाहिए। आप कोई 5 मार्क का क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, जैसे कि लेटर आप लिख रहे हो, 5 मार्क का लेटर है तो 12 से 15 मिनट में खत्म हो जाना चाहिए। सर हमारा लॉन्ग क्वेश्चन कितने टाइम में खत्म हो जाए? लॉन्ग क्वेश्चन के मार्क्स कितने बेटा? 8 मार्क्स है ना, SP में 8 मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन है, तो 8 मार्क्स प्लस क्या करना है अपने को 2 minute, mean 16 minute plus 2 minutes मैंने एक्स्ट्रा बोला, 2 प्लस 2 कर देंगे, मार्क्स डबल है तो यहाँ पे 4 मिनट आप ले सकते हो। तो मैक्सिमम आप 20 मिनट का हेल्प ले सकते हो क्वेश्चन नंबर 8 को कंप्लीट करने के लिए। आप अपने ऑब्जेक्टिव है 20 मार्क का ऑब्जेक्टिव, आप 40 मिनट्स यूज कर सकते हो, यूटिलाइज कर सकते हो। 40 minutes is maximum minute to complete your objective. ऐसे तो 30 मिनट कही जाती है, बट 40 भी ले ले तो कोई डर नहीं है बेटा। यहाँ पे 5 मार्क के क्वेश्चन के लिए कितना मिनट लोगे आप लोग बेटा? 10 मिनट लोगे, ठीक है। तो Distinguish Between हमारे 4-4 मार्क्स के लिए आते हैं। 4 मार्क्स का Distinguish Between लिखने के लिए 8 मिनट प्लस 2 मिनट एक्स्ट्रा ले सकते हो, लेना चाहो तो टोटल 10 मिनट में आपके Distinguish Between हो जाने चाहिए। Each distinguish between is 10 minutes. आपके 3 Distinguish Between लिखने हैं तो आपको 30 मिनट में आपके Distinguish Between कंप्लीट कर लेने हैं बोर्ड एग्जाम में, तो आप अपना टाइम पे पेपर वाइंड अप कर पाओगे। और ये 30 मिनट के लिए आपकी जो लिखने की स्पीड है वो ज़्यादा होनी चाहिए। जी हाँ, आपकी पेन से ज़्यादा आपका दिमाग वहाँ पे दौड़ना चाहिए, दिमाग आगे होनी चाहिए, पेन पीछे पीछे लिखती होनी चाहिए। ऐसा लगना चाहिए कि कॉपी कर रहे हैं, पर कॉपी नहीं होती, वो होती लीगल चीट। चलिए शुरू करते हैं। सो पहला Distinguish Between है फिक्स कैपिटल। हाँ, पॉइंट कितने लिखने हैं तो आपको समझ में आ गया होगा बेटा कि भाई हमको हाफ मार्क्स काउंट करना है। क्या काउंट करना है? Half marks for 1 point. एक पॉइंट के लिए हाफ मार्क्स। मार्क्स का रूल भी बता रहा हूं बेटा। यस, एक मार्क्स के लिए, 1 मार्क्स के लिए, 1 मार्क्स के लिए बेटा कितना मिनट लोगे? मिनट 2 लोगे, बराबर 2 मिनट्स लोगे। और यस, पॉइंट कितने लिखने हैं तो यहाँ पे 1 मार्क्स के लिए यहाँ पे कितने पॉइंट लिखने हैं? 2 पॉइंट लिखने हैं। कितने पॉइंट लिखने हैं? 2 पॉइंट लिखने। अब ये सिंपल लॉजिक हो गया। बोर्ड एग्जाम का सबसे बड़ा टाइम मैनेजमेंट कितना बड़ा मैनेजमेंट है तो इतना बड़ा मैनेजमेंट है। अब कोई भी बच्चा कहीं पे भी जाके ज्यादा दिमाग लगा के अगर पूछना चाहे तो पूछ सकता है, but easy and sweet and simple concept यही बोलता है, एक मार्क के लिए 2 मिनट ले लीजिए और एक मार्क के लिए कम से कम 2 पॉइंट एक्सप्लेन करिए, ठीक है। तो मेरे भाई 8 मार्क का अगर मैं 4 मार्क का Distinguish Between लिख रहा हूं तो मैक्सिमम पॉइंट कितने लिखने हैं? मैक्सिमम 8 पॉइंट लिखने हैं। मिनिमम कितने पॉइंट लिखने बेटा? 6 पॉइंट में आंसर को खत्म करना है। मैक्सिमम कितने पॉइंट? 8। मिनिमम कितने पॉइंट? 6 तो होने चाहिए, कम से कम 6 पॉइंट का आंसर चाहिए। तो मेरे को मिनिमम 3 मार्क्स तो वो लोग दे ही देंगे, और मैक्सिमम 8 लिखा तो 3.5 या 4 मार्क्स अपने कहीं नहीं गए, ठीक है। ये Distinguish Between का रूल है, यही आपका आंसर इन ब्रीफ में चलेगा। यही आपका लॉन्ग क्वेश्चन। अगर लॉन्ग क्वेश्चन 8 मार्क का है तो सर लॉन्ग क्वेश्चन 8 मार्क का तो 1 मार्क का Meaning होगा, 1 मार्क का डेफिनेशन होगा। बच्चे कितने मार्क्स बेटा? 6 मार्क्स। अब 6 मार्क्स के लिए मैक्सिमम पॉइंट है कितने? मैंने बोला ना 1 मार्क्स के लिए 2 पॉइंट मैक्सिमम, तो 12 पॉइंट के बदले 12 से लेके आप कितने पॉइंट लिख सकते हो बेटा, 12 से लेके 10 पॉइंट आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। 8 मार्क के क्वेश्चन के लिए 12 से 10 पॉइंट एक्सप्लेन करने हैं। हाँ, अगर आप लोग 4 मार्क के लिए जा रहे हो तो एटलीस्ट मिनिमम 6, मैक्सिमम 8, ये रूल पकड़ के चलो दिमाग में, तो सक्सेस आपके कदम चूमेगी। ठीक है, पक्का याद रहेगा बेटा। मैक्सिमम पॉइंट है ये, मैक्सिमम टोटल मार्क्स से मल्टीप्लाई कर देने का। 4 मार्क्स के लिए लिख रहे हो तो मैक्सिमम 8 पॉइंट हो गए, मिनिमम 6, 2 कम कर देने का बस। ठीक है, चलिए thank you so much. Hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि कितने मार्क्स के लिए क्या करना है। अब आते हैं अपने कॉन्सेप्ट पे। अपना कॉन्सेप्ट क्या बेटा, Distinguish Between. आज की इस सेशन में, पूरे सेशन में हम Distinguish Between डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक शॉर्टकट बता देता हूँ। आपको सभी पार्टियों का नाम पता है जी हाँ। यहाँ पे हम लोग बीजेपी, शिवसेना, मनसे या राष्ट्रवादी कांग्रेस, ऐसा पार्टी पार्टी नहीं खेलने वाले। ये बेटा सिर्फ आपको बाय हार्ट करवाने के लिए और जल्दी याद रह जाए इसके लिए कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ आपको, वो जरा ध्यान से सुन लीजिए बेटा। हमने एक पार्टी का नाम तो सुना ही सुना है, वो है अपनी MNS। Yes, तो yes MNS, yes MNS party is a risky party. भाई डरते सब लोग, ये रिस्की पार्टी है with their object, with their object. जी हाँ, इनका ऑब्जेक्ट जो है, इनका जो मकसद है वो सबको इंसाफ दिलाना है, सबके लिए न्याय दिलाना है, लड़ना है, चिल्लाना है, डराना नहीं है, मकसद ये अधिकार दिलाना है। तो ये याद रखना भैया, सिंपल वर्ड है। अगर Distinguish Between आ जाता है एग्जाम में अपने को कि फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल क्या है, तो याद रखना क्या लिखोगे बेटा, MNS क्या है बेटा, MNS party is, MNS is a क्या बोलेंगे, risky party with their object. MNS is a risky party with their object. जी हाँ, MNS risky party with the object. कैसे बाहर करोगे, तो पहले Meaning, जी हाँ हेड पॉइंट लिखना कंपलसरी है। एम से क्या होगा, Meaning, एन से क्या होगा बेटा, नेचर, एस से क्या होगा बेटा, एस से क्या होगा बेटा, सोर्स, सोर्सेस, are से क्या होगा बेटा, रिस्क, पी से क्या होगा बेटा, पर्पस, और ऑब्जेक्ट तो मैंने लिखा हुआ ही है। अब कोई बच्चा इसके बाद मुझे ये नहीं पूछेगा बेटा कि सर कितने पॉइंट लिखने हैं। अरे भाई पूरे के पूरे पॉइंट लिख दो, क्योंकि हमको तो याद है भाई फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल का सिंपल एंड इजी ऑब्जेक्ट क्या है। तो MNS risky party with their object. जी हाँ, चलिए आंसर में क्या लिखना है, क्या हाईलाइट करना है, कितनी चीजें होनी चाहिए। सर जैसा लिखा है वैसा ही लिखे क्या सर, थोड़ा बहुत एडजस्ट होगा तो चलेगा, थोड़े बहुत पॉइंट आगे पीछे हो गए तो चलेगा, बट ये याद रखना बेटा क्या करना हमको। टॉपिक पे आते हैं, आपके टेक्स्ट बुक में ऑलरेडी ये ब्यूटीफुल एक पेज दिया हुआ है जिसको हम लोग हाईलाइट कर लेते हैं सबसे पहले कि भाई हमको लिखना क्या क्या है। तो मैंने पहले बोला आपको शॉर्टकट आपका आपको बाहर हो गया रहेगा, क्या लिखोगे, MNS risky party. तो let's see बन रहा है क्या हमारा MNS, जी हाँ MNS क्या हो जाएगा बेटा? Risky party with their object. तो 1 2 3 4 5 और इसको लेके आएंगे 6। तो होप आपको ये नंबर भी समझ गए कि कैसे हमको नंबर देना है। ठीक है, शुरू करते हैं फिर से। यहाँ पे 1 MNS, तो 1 2 3 रिस्की 4 पार्टी 5 और ये बन जाएगा अपना 6। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। M for meaning. Meaning में क्या लिखोगे सबसे पहले? तो फिक्स्ड है भाई। फिक्स्ड का मतलब क्या है? जो लंबे समय तक अपने साथ में रहेगा, जो बार बार चेंज होने वाला नहीं है, उसे कहते हैं फिक्स। वो फिक्स असेट्स, जी हाँ, वो असेट्स जो बिजनेस में आया और फिर वापस ना गया उसे कहते हैं फिक्स्ड, लंबे समय तक अपने साथ रह गया। तो फिक्स कैपिटल रिफर्स टू, क्या लिखो बेटा? Fix capital refers to any kind of dash assets. कौन सा असेट बेटा? फिजिकल, जिसको तुम देख सकते हो, छू सकते हो, फील कर सकते हो। तो जी हाँ, fix capital refers to, fix capital refers, ऐसा पोछा लगाते हैं ना तो रिफर्स, फर्श होता है, नीचे फर्श होता है, तो fix capital refers to any kind of physical assets. क्या वर्ड याद करोगे बेटा? फिजिकल असेट्स यहाँ पे याद रखोगे। वर्किंग कैपिटल रिफर्स टू, देखिए ये दोनों लाइन सेम है, fix capital refers to, working capital refers to, ये फिक्स रहेगा। तो वर्किंग कैपिटल रिफर्स टू क्या है बेटा? Sum of current assets. Sum का मतलब क्या है? Plus total of current assets. तो यस, फिलिंग the blanks में भी आ सकता है, ट्रू और फॉल्स में भी आ सकता है, मैच the pair में भी आ सकता है, वन वर्ड में भी आ सकता है। What do you mean by working capital? तो working capital is a sum of current assets. ये है फिजिकल असेट्स और ये है करंट असेट। सिंपल वर्ड याद हो गया, Meaning याद हो गया, दोनों में सेम पॉइंट लिखना है। Refers to, refers to, fix capital refers to, working capital refers to. Fix capital refers to any kind of physical assets और working capital refers to sum, मतलब क्या, total sum of current assets. चलिए सेकंड पॉइंट पे चलते हैं, नेचर। जी हाँ, फिक्स कैपिटल का नेचर कैसा है? तो ये भाई परमानेंट है, है ना, आजीवन जिंदगी भर साथ देने वाला। तो ये इट लिखा है ना मेरा, मेरी एडवाइस है, इसको हम लोग नाउन नहीं बोलते, प्रोनाउन बोलते हैं। जी हाँ, तो इट हटा के लिखना फिक्स कैपिटल, तो आंसर थोड़ा अच्छा भी दिखेगा, बड़ा भी दिखेगा। Fix capital stay in business, इसका नेचर बताइए किस टाइप का है, फिक्स कैपिटल कैसा है, वर्किंग कैपिटल कैसा है। तो फिक्स कैपिटल का जो नेचर है वो परमानेंट है, पड़ा रहता है मगरमच्छ जैसा घर के अंदर, कभी बाहर जाता ही नहीं है। तो fix capital stay in a business almost permanently, fix capital stay in a business almost permanently. और ये बेटा वर्किंग कैपिटल का क्या है, आवन जावन, ये लड़कियों की तरह है, शादी होने के बाद में कभी ससुराल में कभी अपने घर, मैके में, ससुराल में मैके में, सर्कुलेट होती रहती है, घूमती रहती है, घूमती रहती है। तो ऐसा है, working capital is a circulating, क्या होता रहता है, सर्कुलेट होता है। ये कैसा है, परमानेंट है।
वर्किंग कैपिटल कैसा है? सर्कुलेटिंग कैपिटल है, कीप चेंजिंग। कैसा बेटा? चेंज होते रहता। तो दो वर्ड याद रखोगे, सर्कुलेटिंग चेंजिंग, सर्कुलेटिंग चेंजिंग। यहाँ पे क्या रहेगा? परमानेंट। ठीक है। अब तीसरा पॉइंट अपन यहाँ पर सोर्स। सर जो फिक्स कैपिटल है वो कहां से कलेक्ट कर सकते हैं हम लोग, फिक्स कैपिटल हमको कहां से मिलेगा? ठीक है, तो फिक्स कैपिटल फंडिंग, ये जो फिक्स कैपिटल का जो फंड है can be come from selling. जी हाँ, फिक्स कैपिटल को कलेक्ट करने के हमको क्या करना पड़ेगा? सेल करना पड़ेगा। क्या क्या बेचोगे? शेयर्स, डिबेंचर, बॉन्ड्स और लॉन्ग टर्म लोन। ये वर्ड को जरा ज्यादा प्रेशर देके पढ़ा रहा हूँ, लॉन्ग टर्म लोन को जरा ध्यान से पढ़ना, क्यों ऐसा बोल रहा हूँ अभी पता चल जाए 2 मिनट में। पहले याद रखना ये पैसा कहाँ से आएगा, फिक्स कैपिटल का पैसा कहाँ से आएगा? तो सेलिंग, क्या करोगे? सेलिंग करोगे। क्या सेल करोगे? शेयर्स, डिबेंचर, बॉन्ड्स, SDB और लॉन्ग टर्म लोन। क्या करोगे बेटा? Long term loan, SDB, long term loan. Long term loan का अपोजिट क्या रहेगा बेटा? Short term. तो जी हाँ, वर्किंग कैपिटल कहां से लाओगे, वर्किंग कैपिटल का पैसा कहां से मिलेगा? तो working capital can be funded, can be funding और can be funded with, यहां पे लिखा था अपन ने लॉन्ग टर्म लोन, तो यहां पे लिखेंगे शॉर्ट टर्म लोन। पहला पॉइंट मिलेगा हमको शॉर्ट टर्म लोन, यहाँ पे लॉन्ग टर्म लोन, यहाँ पे शॉर्ट टर्म लोन। जी हाँ, क्योंकि ये बार बार आते जाते रहता है, बार बार चुकाना पड़ता है। दूसरा यहाँ पे D4 debenture है, तो यहाँ पे D4 क्या आ जाएगा? डिपॉजिट, डिबेंचर, डिपॉजिट। डिपॉजिट 6 महीने से लेके 36 महीने तक का पीरियड होता है उसका। और ट्रेड क्रेडिटर क्या आएगा बेटा? TC। तो यहाँ पे बोलूंगा शॉर्ट टर्म लोन, डिपॉजिट और ट्रेड क्रेडिट से अपने को पैसा मिलने वाला है। दोनों पॉइंट हो गया, 3 पॉइंट आराम से बाहर हो गया। पॉइंट थोड़ा सा टाइम ले लो बेटा, क्योंकि ये पूरे मार्क्स मिला दिलाने वाला है अपने को बोर्ड एग्जाम में। यही लिखना है, यही फर्स्ट फेस करना है एग्जाम में। लॉन्ग क्वेश्चन तो सबसे लास्ट में होता है, पहले डिस्टिंक्ट बिटवीन आएगा, पहले ऑब्जेक्टिव आएगा। तो पहले जो बड़े बड़े आंसर, बच्चे लोग को बताना चाहता हूँ कि बच्चे लोग बोलते हैं सबसे बड़ा आंसर 8 मार्क का। अरे भाई नहीं, क्या गलत बात कर रहे हो, सबसे बड़ा आंसर क्वेश्चन नंबर 1 है, 20 मार्क का ऑब्जेक्टिव। लॉन्ग क्वेश्चन तो 8 मार्क का है। आप समझ रहे हो मेरी बात को? और वो 20 में से 20 लेने के पूरे मौके, यहाँ पे 8 में से 8 लाने के लिए भी आपको क्वालिटी आंसर देना पड़ेगा बेटा, ठीक है। चलिए, तो 3 पॉइंट हो गया, Meaning, नेचर और सोर्सेस। आराम से समझ में आया सोर्स। यहाँ पे फिर से बता दूं सोर्स बेटा, selling, yes, long term fund या fix capital can be funded by selling of shares. क्या बेच के लाओगे पैसा? शेयर्स बेचेंगे, डिबेंचर बेचेंगे बेटा, बॉन्ड्स बेचेंगे और लॉन्ग टर्म लोन लेंगे। वहां पे उल्टा बोलेंगे, लॉन्ग टर्म लोन से चालू करने का, लॉन्ग टर्म लोन का अपोजिट शॉर्ट टर्म लोन। जी हाँ, शॉर्ट टर्म लोन, डी से डिबेंचर था तो यहाँ पे डी से डिपॉजिट आएगा, ठीक है, और ट्रेड क्रेडिट, यहां से पैसे आएंगे, ठीक है। Now point number 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, इजी सिंपल एकदम लिक्विड। सर रिस्क, अभी ये लॉन्ग टर्म है, परमानेंट है, पड़ा रहेगा मगरमच्छ के, तो रिस्क क्या होगा इसमें ज्यादा। जी हाँ, इन्वेस्टमेंट इन फिक्स कैपिटल, जो भी लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे फिक्स कैपिटल में, Is imply more risk. जी हाँ, it imply more risk. Fix capital में जो इन्वेस्ट करता है उससे जो रिस्क रिलेटेड रिस्क है वो मोर है, जबकि यहाँ पे क्या करके investment in a working capital is less risky, क्योंकि जो पीरियड है, जो ड्यूरेशन है वो शॉर्ट है, तुरंत पैसे रिटर्न मिल जाते हैं, इसके लिए रिस्क कम है। ठीक है बेटा, आराम से यहाँ पे मोर रिस्क, यहाँ पे less risk. Working capital is less risky, fix capital is more risky. चलिए एंड नेक्स्ट फिफ्थ पे जाएंगे, पर्पस। सर क्या ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का पर्पस क्या है, मकसद क्या है, क्यों ये पैसा हम कलेक्ट करते हैं? तो भाई फिक्स कैपिटल कलेक्ट करते हैं to buy the fix assets. ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे फिक्स कैपिटल, ईट नहीं लिखेंगे, याद रखना बेटा, ईट नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे? Fix capital is invested in fix assets. जी हाँ, फिक्स कैपिटल को कलेक्ट किया जाता है क्योंकि हमको इन्वेस्ट करना है कहाँ पे? फिक्स असेट्स में। अब नाम लिख दो कौन कौन से फिक्स असेट्स होते हैं, तो लैंड, बिल्डिंग, इक्विपमेंट। इक्विपमेंट मतलब सामान, ये हमने हमारे बैलेंस शीट में अच्छे से पढ़ा है, land and building, machineries, equipments, वो लिख दीजिए। ठीक है, समझ में आ गया क्यों फिक्स कैपिटल हम कलेक्ट करते हैं? To invest in fix assets such as land, building, equipment. Working capital क्यों कलेक्ट करते हैं भैया? वर्किंग कैपिटल कलेक्ट करने का मकसद क्या है? तो वर्किंग कैपिटल से इन्वेस्ट, वर्किंग कैपिटल को करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं इन शॉर्ट टर्म असेट्स। जी हाँ, यहाँ पे लॉन्ग टर्म असेट्स में इन्वेस्ट करते हैं, यहाँ पे शॉर्ट टर्म असेट्स में इन्वेस्ट करते हैं। शॉर्ट टर्म असेट्स में सबसे पहला क्या बेटा? कैश, अकाउंट रिसीवेबल और इन्वेंट्री। तीन ही वर्ड याद रखना, कैश, अकाउंट रिसीवेबल, कार याद रखना बेटा, शॉर्ट फॉर्म क्या बनेगा? कार। कैश, अकाउंट रिसीवेबल और investment, I, car, I car, I for investment, है ना। इन्वेस्टमेंट मतलब क्या पता आपकी इन्वेंटरी में इन्वेस्ट करोगे, है ना। वेयर वर्किंग कैपिटल का मकसद क्या है? तो कार, क्या बोलोगे? Car, K for C for cash, account receivable और इन्वेंट्री। इन्वेंट्री का मतलब है स्टॉक। क्या होता है बेटा? स्टॉक परचेस करने के लिए पैसा यूज करते हो। तो पर्पस में याद रहेगा कहां पे पैसा इन्वेस्ट करते हो, ये फिक्स असेट्स के लिए इन्वेस्ट करते हैं, और ये हम लोग काय के लिए करते हैं? शॉर्ट टर्म असेट्स में। और शॉर्ट टर्म असेट्स में कार आई, कार मतलब कैश, रिसीवेबल और इन्वेंट्री। चलिए लास्ट एंड फाइनल है अपना, वो है पॉइंट नंबर 6। हमने पर्पस तो देख लिया, ऑब्जेक्ट क्या है? तो इन्वेस्टर इन्वेस्ट इन मनी, जो भी इन्वेस्टर फिक्स कैपिटल में इन्वेस्ट करता है उसका ऑब्जेक्ट क्या है? यहाँ पे किसका किसका ऑब्जेक्ट देख रहे बेटा? इन्वेस्टर्स का ऑब्जेक्ट देख रहे। किसका ऑब्जेक्ट देख रहे? इन्वेस्टर्स का। जी हाँ, investors invest money in fix capital hoping Hoping to make future profit. जी हाँ, एक ही वर्ड याद रखना है, फ्यूचर प्रॉफिट। जी हाँ, इन्वेस्टर का ऑब्जेक्ट क्या है कि भाई आज मैं पैसा लगाऊं तो फ्यूचर में मुझे ज्यादा से ज्यादा रिटर्न मिले, इसीलिए वो फ्यूचर को देख के फिक्स कैपिटल में इन्वेस्ट करता है, तुरंत नहीं चाहिए। बट वर्किंग कैपिटल में जो कौन इन्वेस्ट करता है, तो वो इन्वेस्टर इन्वेस्ट करता है जिसे रिटर्न क्विक चाहिए, तुरंत पैसा चाहिए, शॉर्ट टर्म में पैसा चाहिए। जिसको लॉन्ग टर्म में पैसा रिटर्न चाहिए वो फिक्स कैपिटल में इन्वेस्टमेंट करता है, और वो इन्वेस्टर जिसको शॉर्ट टर्म में रिफंड चाहिए, तुरंत पैसा चाहिए, वो वर्किंग कैपिटल। तो investor invest in money in working capital for getting immediate return. यहाँ पे फ्यूचर प्रॉफिट, यहाँ पे वर्ड लिखना है अपने को इमीडिएट रिटर्न। जी हाँ, इमीडिएट रिटर्न। तो होप बेटा एकदम शॉर्ट में आपको समझ गया होगा पूरा फिक्स कैपिटल वर्किंग कैपिटल का Distinguish Between MNS, याद रखना बेटा MNS risky party with their object, है ना। M for meaning, N for nature, S for sources, R for risk, P for purpose. Purpose किसका यहाँ पे देखोगे बेटा, पर्पस किसका देखोगे बेटा, तो पर्पस क्या है, तो इन्वेस्टमेंट का पर्पस, और object, object of investors, purpose of invest, किस पर्पस के लिए पैसा ले रहे हो, तो investment in long term assets, short term assets, इतना रखना। शॉर्ट टर्म असेट्स में मैंने आपको इंटरनल वर्ड याद करवाया, कार आई। तो बच्चों आपको ये पहला जो Distinguish Between है, मोस्ट इंपॉर्टेंट Distinguish Between, या तो ये 4 मार्क के लिए Distinguish Between में आ जाएगा या तो डिटरमिनेंट्स में आएगा, पर आएगा जरूर, और भर के ऑब्जेक्टिव मिलने वाले आपको इसके ऊपर से। हो सकता है 3 मार्क की केस स्टडी भी मिल जाए, तो प्लीज बहुत ज्यादा ध्यान से देखा होगा आपने इस वीडियो को। आगे हम चलते बेटा शेयर्स और डिबेंचर का Distinguish Between डिस्कस करने के लिए। बहुत प्यारा है, या तो शॉर्ट आंसर्स के लिए आएगा या तो Distinguish Between में आएगा, पर आएगा जरूर। तो चलिए फिर से लिक्विड फॉर्म में बाहर करने के लिए आगे बढ़ते हैं। ये जो नेक्स्ट बेटा इंपॉर्टेंट Distinguish Between है वो शेयर्स एंड डिबेंचर है। जी हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट कहा जाता है। टोटल आपके 10 पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है सर, हमको सॉरी 10 पॉइंट है यहाँ पे, और हमको यहाँ पे कितने पॉइंट लिखने होते हैं सर, तो जी हाँ 10 में से एटलीस्ट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आपको 6 से 8 के बीच में पॉइंट लिखने हैं। और ये 6 से 8 पॉइंट बहुत ईजी तरीके से, अपना एक फिक्स डेफिनेशन है, अपना एक फिक्स लाइन है, MNS is a risky party, है ना। इसके लिए यहाँ पे हम थोड़ा सा आगे लेके आएंगे इसको, यही टॉपिक को बढ़ाते हुए। MNS risky party, voting time पे देना है तो हमको सिक्योरिटी सेफ्टी मिलेगी, और इसका कोई टाइप नहीं है। मतलब भाई ये इनके एकदम अलग ही चलते हैं लोग MNS, तो भाई इसका कोई टाइप नहीं है। इतना याद रखना बच्चों, आपके पूरे मार्क्स आपके जेब में आ जाएंगे। यही टैगलाइन दूसरी बार यूज करो, दो बार फिक्स कैपिटल वर्किंग कैपिटल में हमने यूज किया, अब यहाँ पे भी यूज कर रहे हैं, और बेनिफिट ये मिलेगा कि एक ही स्लोगन में 2 आंसर बाहर हो रहे हैं। हाँ, बोर्ड एग्जाम में ये बात 101% मैं श्योर हूँ कि या तो आपको वो ओन कैपिटल या बोरोड कैपिटल पूछेंगे, या तो शेयर्स एंड डिबेंचर पूछेंगे। और जरा सी आपने अगर बुद्धि का इस्तेमाल किया तो शेयर्स जो होते हैं वो ओन कैपिटल में आता है, और डिबेंचर आता है वो आता है आपका बोरोड कैपिटल में।
तो shares is a own capital, debenture is a borrowed capital. थोड़ा बुद्धि का यूज करके आंसर को मैनिपुलेट करोगे तो शेयर ओन कैपिटल और बोरोड कैपिटल का आंसर आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। जैसा मैंने आपको फिर से कहा, बार बार हम अपने स्लोगन को नहीं बदलेंगे। हमारे पास क्या क्या देख लेते हैं, एम है हमारे पास, एन भी है हमारे पास, MNS भी है हमारे पास। MNS है भाई, वो भी रिस्की नहीं, रिस्की का बेटा अपने पास में क्या है बेटा, तो यस बोल सकते हो आप, रिस्की का क्या है अपने पास में, तो आर अवेलेबल है, यस है ना। और इसको MNS is a risky party, पर पार्टी के साथ में हम इसको क्या देंगे, वोटिंग भी करेंगे। और भाई वोटिंग करने के साथ साथ में हम लोग क्या करेंगे बेटा, इसको वोटिंग करेंगे, टाइम पे देंगे, टाइम पे वोटिंग करेंगे तो हमको सिक्योरिटी भी देगा और हमको सूटेबल भी होने वाली है, और इसका कोई टाइप्स अवेलेबल नहीं है। तो याद रखना बेटा, MNS is a risky party, जिसको हमको क्या करना है, वोट करना है। क्या करेंगे, वोट करेंगे, तो वोट करोगे तो आपको सिक्योरिटी भी मिलेगी और सूटेबिलिटी भी मिलेगी। यस my dear student. और लास्ट में इसका कोई टाइप नहीं है, ऐसा मुंह से बोलना, टाइप नहीं है। P4 हमारे पास में वहाँ पे पर्पस था, यहाँ पे क्या है बेटा, position on liquidation, position on liquidation, position on liquidation. चलिए फिर से देख लेते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं, MNS risky party, क्या करना है, वोट करना है, जिससे वोट करना है, टाइम पे वोट करना है, जिससे सिक्योरिटी मिलेगी, सेफ्टी मिलेगी, और इसका कोई टाइप अवेलेबल नहीं है, ठीक है, कोई टाइप अवेलेबल नहीं है। अभी देखते हैं इसमें क्या क्या लिख सकते हो। M4 क्या बन जाएगा अपना बेटा, Meaning बन जाएगा। N4 क्या बन जाएगा, यहाँ पे भी हमारा नेचर बन जाएगा, यस नेचर बन जाएगा। S वहां पे सोर्स था, यहाँ पे लिखेंगे स्टेटस। क्या लिखे बेटा, स्टेटस। क्या लिखे बेटा, स्टेटस। क्या लिखे बेटा, स्टेटस। Are यहाँ पे, वहां पे रिस्क था, यहाँ पे रिटर्न होगा। क्या होगा बेटा, रिटर्न। Are मतलब क्या लिखोगे बेटा, रिटर्न। P मतलब क्या बेटा, वहां पे पर्पस था, यहाँ पे पोजीशन है। क्या बेटा, पोजीशन है। क्या बेटा, पोजीशन। यहाँ पे क्या लिखोगे, आर पर रिटर्न। We मतलब वोटिंग होगा। T मतलब क्या बेटा अपना, तो यहाँ पे टाइम है। सेकेंड है आपका S मतलब क्या, स्टेटस, और S मतलब क्या, सिक्योरिटी, और लास्ट में T दिया आपने को बेटा, ठीक है। तो let's see, ध्यान से देखते हैं वन बाय वन, आराम से बाहर करते हैं, सिंपल है, बहुत ईजी है, तुरंत समझ में आने वाली चीज है। Let's start. और याद रखना, एक छोटा सा फॉर्म बना लो, 4 4 2, चाचा 2 बोलेंगे ना, चाचा 2 मतलब अपना आंसर हो जाएगा। पहले 4 पॉइंट बाहर करो, फिर 4 पॉइंट और फिर 2 पॉइंट, आराम से 10 पॉइंट बाहर हो जाते हैं। अगर आपको शॉर्ट आंसर्स में डिबेंचर के फीचर्स पूछा तो भी आप यूज कर सकते हो आंसर्स को, है ना। अगर आपको वहां पे शॉर्ट आंसर या शॉर्ट नोट में कहीं पे डिबेंचर आता है या आपके पास में शेयर्स के फीचर्स आ जाते हैं तो आप उसको यूज करो, आराम से मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। पहले Meaning लिखेंगे, जी हाँ, पहला पॉइंट Meaning. Meaning शेयर्स क्या है बेटा, तो शेयर्स मैंने तो आपको पहले सिखाया शेयर्स क्या है बेटा, तो शेयर एक छोटा सा पार्ट है, है ना। शेयर्स एक छोटा सा पार्ट है, किसका छोटा पार्ट है, टोटल कैपिटल का।
और यहाँ पे एक वर्ड याद रखना, 2 1 जा, यहाँ पे एक वर्ड याद रखना, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 2 जा 4 और 2 4 जा 8। तो 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 और 2 4 जा क्या लिखोगे 8। इस तरह से आपको लिखना है। 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 और 2 4 जा 8। That is a section 2 subsection 84। ये लिखना मत भूलना, मैंने आपको बाहर करवा दिया 2 का टेबल, ठीक है। चलिए देखते हैं शेयर is a what. तो शेयर एक छोटा सा पार्ट है, एक छोटा सा यूनिट है। यूनिट लिखा तो भी चलेगा, पार्ट लिखा तो भी चलेगा। Share is a smallest unit, share is a smallest part. किसका स्मॉलेस्ट पार्ट है? तो total share capital of a company. जी हाँ, टोटल कैपिटल के एक छोटे से पार्ट को हम लोग शेयर्स कहते हैं। It is known as a ownership of security. जी हाँ, शेयर्स क्या बताता है? तो आप कंपनी के ओनर हो वो बताता है, ठीक है। टाइटल बताता है कि you are the owner of the company. तो what is a share बेटा? तो शेयर is a part, पहले याद रख लो बेटा, छोटा वर्ड है। शेयर is a क्या बेटा? पार्ट। कौन सा पार्ट है? स्मॉलेस्ट पार्ट। किसका? Total share capital of a company. पूरे कंपनी के टोटल कैपिटल में से जो छोटा सा पार्ट होता है उसे हम शेयर्स कहते हैं, ठीक है। डिबेंचर क्या है सर? तो डिबेंचर एक कागज का टुकड़ा है, एक सर्टिफिकेट है। और ये सर्टिफिकेट कब मिलता है? जब कंपनी लोन लेती है तो डिबेंचर होल्डर को एक सर्टिफिकेट देती है कि भाई आपने कंपनी को लोन दिया है, ठीक है, आप हमारे क्रेडिटर हो, हम आपको पैसे फ्यूचर में चुकाएंगे, ऐसा प्रोमिस करती है। और ये प्रोमिस करते हुए एक सर्टिफिकेट इशू करती है कि हमने आपसे बोरो किया है। That certificate calls a debenture. तो let's see, debenture is a certificate of loan taken by company. जी हाँ, डिबेंचर क्या है? तो सिंपल लफ्जों में याद रखो, डिबेंचर एक सर्टिफिकेट है। क्या बेटा? सर्टिफिकेट है, है ना। कब ये सर्टिफिकेट देता है, कौन देता है? तो डिबेंचर is a certificate किसका? Of a loan taken by company. फिर से बोलता हूं, डिबेंचर क्या है? तो debenture is a certificate of loan taken by company. तो यस, दोनों पॉइंट Meaning हमको बाहर हो चुका होगा। पहला पॉइंट हमने पढ़ा शेयर्स मतलब क्या, तो shares is a smallest part of total capital, और डिबेंचर क्या है? तो सर्टिफिकेट है, सर्टिफिकेट ऑफ लोन टेकन या certificate of loan taken by company. और ये आप अलग से भी पॉइंट बना सकते हो। It is मतलब share is known as, it के बदले क्या लिखने का? Share. Share is known as a ownership of security, जबकि debenture are also known as a creditorship of security. ये ओनरशिप बताता है और ये क्रेडिटरशिप बताता है। तो नेक्स्ट पॉइंट अपन बना सकते हैं। नेक्स्ट स्टेटस। जी हाँ, अब भी हमने पढ़ा, ये क्या बताता है? ओनरशिप, मतलब कंपनी के आप ओनर हो। ये क्या बताता है? क्रेडिटरशिप, मतलब आप कंपनी के क्रेडिटर हो, आपने कंपनी को लोन दिया है। Let's see, ले A holder of a share, ऐसे लिखोगे बेटा, क्या लिखना है? जिसने होल्ड किया है शेयर सर्टिफिकेट, जिसके पास में क्या है बेटा, शेयर्स है, वो उस व्यक्ति की बात कर रहे हैं, ठीक है। A holder of a share is the owner of a company, जिसने शेयर को होल्ड करके रखा है वो कंपनी का ओनर है, और जिसने डिबेंचर को होल्ड करके रखा है वो कंपनी का क्रेडिटर है। बस यहां तक लिखा तो भी अपना काम हो जाता है, ठीक है। उसके आगे लिखते देयरफॉर, जिसने कंपनी के शेयर को होल्ड किया है वो ओनर है, इसीलिए उसका नाम पड़ता है ओन्ड कैपिटल, और जिसने कंपनी का डिबेंचर को होल्ड किया है इसीलिए नाम पड़ता है debenture capital is known as a loan capital या बोरोड कैपिटल। जी हाँ, शेयर होल्ड करने वाले को ओनर कहते हैं और शेयर के नाम का जो पैसा होता है उसे क्या कहते हैं, ओन कैपिटल। डिबेंचर होल्ड करने वाले को क्या कहते हैं, क्रेडिटर कहते हैं, और डिबेंचर के नाम का जो कैपिटल आता है, डिबेंचर इशू करके जो कैपिटल आता है उसे लोन कैपिटल या बोरोड कैपिटल कहा जाता है। तो डिबेंचर के कैपिटल को बोरोड कैपिटल, शेयर्स के कैपिटल को ओनर्स कैपिटल कहा जाता है। डिबेंचर खरीदने वाले को क्रेडिटर कहते हैं, शेयर खरीदने वाले को ओनर कहते हैं। Next, nature. जी हाँ भाई साहब, मालिक है, घर छोड़ के जाने वाला नहीं है, लंबे समय तक साथ रहने वाला है, और जो चीज लंबे समय तक साथ रहने वाली है उसे कहते हैं परमानेंट। क्या कहते हैं बेटा? परमानेंट। फेविकोल का जोड़, छोड़ के जाने वाला नहीं है, ये अपना मम्मी का मगरमच्छ है, घर में ही पड़ा रहेगा, कभी बाहर जाने वाला नहीं है, ठीक है। It is नहीं लिखना, यहाँ पे लिखना शेयर्स। क्या लिखोगे? Share is a permanent capital, जबकि डिबेंचर अपनी लड़कियों की तरह है, एक दिन इसकी विदाई पक्की है, रहती यहाँ है, एक दिन घर छोड़ के जाना पक्का है, इसकी विदाई घर से पक्की है। मतलब कि बेटा debenture is a temporary capital, share is a permanent capital. तो ये तीन पॉइंट में बड़े आराम से सही सही लिख सकता हूँ एग्जाम में। Meaning फिर से देख लेते हैं। शेयर is a part और स्मॉलेस्ट यूनिट है किसका, total capital of a company का। डिबेंचर क्या है? तो certificate loan, yes, certificate of loan, yes, taken by a company. Debenture बेच के जो पैसा आएगा उसे डिबेंचर कैपिटल कहते हैं, मतलब कि बोरोड कैपिटल कहते हैं, और शेयर बेच के जो पैसा आएगा उसे ओनर्स फंड मतलब कि ओनर्स कैपिटल कहते हैं। डिबेंचर को होल्ड करने वाले को क्रेडिटर कहते हैं और शेयर्स को होल्ड करने वाले को ओनर कहते हैं। सर नेचर, तो shares is a permanent, yes, shares is a permanent capital. Share बेच के जो पैसा आता है वो परमानेंट कैपिटल है, डिबेंचर बेच के जो पैसा आएगा वो टेम्पररी कैपिटल है। It is not repaid during the life time of the company. जब तक कंपनी चल रही है तब तक उसे पैसा रिटर्न देने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे generally is repaid after specific time और on maturity. Debenture की रीपेमेंट की डेट प्री डिसाइड होती है, ड्यू डेट पे या उसके मैच्योरिटी डेट पे हम उसे रीपे कर देते हैं। ठीक है, 10 साल, 12 साल, 15 साल में पैसा रिटर्न कर दिया जाता है, जिसकी डेट उसके सर्टिफिकेट पे लिखी हुई होती है। ये सब आप लिख सकते हो एग्जाम में। पहला पॉइंट हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। सर फोर्थ पॉइंट पे जाते हैं। वोटिंग वही करता है जो मालिक होता है। हम कभी क्रेडिटर को कंपनी की मीटिंग में वोटिंग के लिए नहीं बुलाते। तो आप सिंपल लफ्जों में लिख सकते हो, a person who hold the shares is a shareholder and it is considered as a owner of the company. The shareholder being as a owner enjoy the normal voting right. जी हाँ, नॉर्मल वोटिंग राइट है, जनरल वोटिंग राइट है इन अ जनरल मीटिंग। जी हाँ, जब जब कंपनी की जनरल मीटिंग होगी तब तक वो कंपनी की जनरल मीटिंग में वोटिंग करने का अधिकार रखता है, because they are the owner. जबकि debenture is being as a creditor and do not have any voting rights. जी हाँ, in general meeting of the company. जी हाँ, इतना लिखना, ये अगर नहीं समझ रहे तो मत लिखना, पहले इतना ही लिख देना, shareholder is the owner of the company and they has a rights and power to participate in general meeting. या सिंपल वर्ड में लिखोगे तो yes, being as a shareholder is the owner of the company, they have a right to vote in general meeting of the company. They are the creator of the company and they not have a right to vote in general meeting of a company. Yes, they have a participate in a management of the company. ये एक नया पॉइंट हो सकता है या आप अलग से भी दिखा सकते हो। They are the owner of the company, सिर्फ वोटिंग करने का अधिकार नहीं है सर, साथ ही साथ वो कंपनी के मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करने का अधिकार रखते हैं। जबकि debenture holder the creator of the company, they do not या they not have a rights to participate in management of the company. तो वोटिंग राइट्स भी नहीं है और पार्टिसिपेशन राइट भी नहीं है। किसको? डिबेंचर को। वोटिंग राइट भी है और पार्टिसिपेशन राइट्स भी है मैनेजमेंट में, किसको? शेयर होल्डर को। क्यों भाई? तो वो ओनर है। सर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, जिस व्यक्ति ने शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया है उसे रिटर्न में क्या दिया जाएगा, और जिस व्यक्ति ने डिबेंचर में इन्वेस्टमेंट किया है उसे रिटर्न में क्या दिया जाएगा। तो let's see, जिसने शेयर में इन्वेस्टमेंट किया वो कंपनी का ओनर है, तो भाई उसको बोलेंगे आइए और प्रॉफिट में पार्टिसिपेट करिए, और जब तुम प्रॉफिट में पार्ट लेते हो उसे डिविडेंड कहते हैं। वो फिक्स भी हो सकता है, फ्लक्चुएट भी हो सकता है। जबकि डिबेंचर जो होता है वो क्रेडिटर का पैसा है, बोरो किया हुआ है, और जो बोरो कैपिटल हम कलेक्ट करते हैं उसके लिए हमको क्या देना पड़ता है? इंटरेस्ट देना पड़ता है, वो फिक्स होता है, फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें पे करना पड़ता है। Let's see, simple लफ्जों में आगे बढ़ते हैं। Return on share is called as a dividend. जी हाँ, इतना भी लिखा तो समझ में आता है हमको। Return on debenture is called as a interest. अब आगे कहानी बढ़ानी है कि नहीं बढ़ानी है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अगर आपको आगे लिखना, आप यहां तक लिख देते हो चलेगा, दौड़ेगा बच्चा दौड़ेगा। Return on shares is called as a dividend, dividend may be fix और फ्लक्चुएट, जबकि return on debenture is called interest and interest is always be fix rate. इतना लिखा तो भी चलेगा।
इक्विटी शेयर होल्डर, अगर आप इक्विटी शेयर होल्डर, दो टाइप के शेयर होल्डर होते हैं, इक्विटी और प्रेफरेंस। अगर आप इक्विटी शेयर होल्डर हो तो रिसीव the dividend एक फ्लक्चुएटिंग, कभी कम कभी ज्यादा, कभी खुशी कभी गम, कभी कम कभी ज्यादा, कभी खुशी कभी गम। इक्विटी शेयर्स को कभी डिविडेंड ज्यादा मिल जाता है, कभी कम मिलता है, कभी गम मिलता है, नहीं भी मिलता है, right. Whereas preference share holder receive fix rate of dividend. जी हाँ, प्रेफरेंस शेयर को जो डिविडेंड मिलेगा वो कैसा मिलेगा बेटा? फिक्स मिलेगा। रिटर्न ऑन डिबेंचर जैसा हमने पढ़ा, इंटरेस्ट मिलता है, it is fixed at the time of the issue, interest paid even the company has no profit. जी हाँ, कम ज़्यादा नहीं, खुशी और गम नहीं, ये अपना फिक्स लेगा और जाएगा, चाहे कंपनी में प्रॉफिट है या नहीं है। It is not related with profit, it is related with the profit of the company. तो 5 पॉइंट बहुत बेहतरीन तरीके से, बहुत ईजी वे से आपको समझ में आ गए होंगे बच्चा। मैं एक्सपेक्ट करोगे 5 पॉइंट तो आप लिख ही पाओगे। Meaning पढ़ लिया हम लोगों ने, तो Meaning में हमने पढ़ा शेयर क्या है, तो एक छोटा सा पार्ट है total capital of the company का। डिबेंचर क्या है, तो certificate of loan taken by a company. जी हाँ, जो डिबेंचर जो शेयर्स परचेस करता है, it considers share holder and owner of the company. जो डिबेंचर परचेस करता है वो क्रेडिटर ऑफ the company. तो यहाँ पे ओनरशिप मिलेगी, यहाँ पे क्रेडिटरशिप मिलेगी। As for status, they consider as a owner of the company, they consider as a creditor of the company. यहाँ पे लिखा है ओन कैपिटल। जी हाँ, ओनर से जो पैसा मिलता है उसे ओन कैपिटल कहते हैं, जी क्रेडिटर से पैसा मिलता है उसको बाय लोन कैपिटल या बोरोड कैपिटल कहते हैं। नेचर परमानेंट नेचर है, इसका नेचर टेम्पररी है, इसको पैसा during the life time repayment नहीं होगा, at the time of winding up पे होगा। इसको पैसा उसकी मैच्योरिटी पे और ड्यू डेट पे रिटर्न दे दिया जाता है, इसीलिए इसे टेम्पररी कहते हैं। भाई कुछ दिनों का मेहमान है, फिर जाएगा अपनी बहन की तरह। वोटिंग एंड राइट्स, तो यहाँ पे लिखा है वोटिंग। जी हाँ, पहले डिबेंचर होल्डर को मैनेजमेंट में, सॉरी शेयर होल्डर को मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करने का राइट्स है, और as a owner of the company they were right to attend the general meeting and vote in the general meeting. They are being as a creditor and they are not right to vote in general meeting of the company, as not right to participate in management of the company. जी हाँ, return on investment, R for return के नाम पे उन्हें क्या मिलेगा, तो रिटर्न उन्हें एक ही चीज मिलेगी, वो होगा उनका डिविडेंड, because ये ओनर है, प्रॉफिट में पार्टिसिपेट करेंगे, ये कंपनी के क्रेडिटर है, इन्हें हम लोग इंटरेस्ट देंगे। प्रॉफिट कभी कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, गम भी हो सकता है, मतलब कि नहीं भी मिल सकता है। तो profit is related with the, sorry, dividend is related with the profit of the company, जबकि interest is related with, not related with the profit of the company. Simple लफ्जों में 5 पॉइंट तो हमारे अच्छे से हो गए सर। सिक्योरिटी, सर ओनर्स को कोई सिक्योरिटी देने की जरूरत नहीं है, they are owner, खुद रिस्क उठाते हैं, जबकि डिबेंचर को सिक्योर्ड है, लोन के अगेंस्ट में मॉर्गेज करनी पड़ती है कोई प्रॉपर्टी या असेट्स, हमको चार्ज ऑन असेट्स करना पड़ता है। जी हाँ, तो share capital is unsecured capital है भैया, अनसिक्योर्ड। कोई अरे मालिक को काय की सिक्योरिटी की जरूरत है, कोई सिक्योरिटी नहीं चाहिए, ओनर है हम, रिस्क उठाने को तैयार है। तो मैं लिख सकता हूँ शेयर्स के लिए हाई रिस्क है, डिबेंचर में नो रिस्क है। अलग से एक पॉइंट बन सकता है, are for risk, लिखना ही लिखना, चाहे टेक्स्ट बुक में दिया हो या नहीं दिया हो। Share capital is unsecured capital, no security offer to the share holder, जबकि डिबेंचर बीइंग एज अ लोन है and capital is a secured creating charge on assets of a property. और यहाँ पे ट्रस्ट डीड बनती है, यहाँ पे ट्रस्ट डीड बनती नहीं है, ये भी ध्यान रखना। टाइम ऑफ the issue, जी ये कब इशू होते हैं, तो डिबेंचर बाद में आते भाई, पराये लोग बाद में आते, क्रेडिटर को कंपनी खुलने के बाद बुलाते, ओनर तो कंपनी के साथ खड़े होते। तो इसीलिए कहा है share issued in initial beginning of the stage, begin में, स्टार्टिंग में आ जाता है इनिशियल स्टेज पे, जबकि debenture issue later stage when the company has to proprietary to offer the security. जी हाँ, इनके पास अगर प्रॉपर्टी है तो लोन मिलेगा और कुछ भी नहीं है तब शेयर होल्डर मिलेंगे। जी हाँ, शेयर होल्डर बिगिनिंग से होते हैं और क्रेडिटर बेटा कंपनी शुरू होने के बाद आते हैं, जब कंपनी में प्रॉपर्टी आ जाती है। नेक्स्ट सूटेबिलिटी, तो share are suitable for long term finance, जिसको लंबे समय तक पैसा इन्वेस्ट करना है उसे शेयर सूटेबल है, जिसे शॉर्ट टर्म के लिए या मीडियम टर्म के लिए फाइनेंस करना है उसके लिए डिबेंचर सूटेबल है। तो होप तीनों पॉइंट अच्छे हैं, सिक्योरिटी, सूटेबिलिटी और टाइम ऑफ इशू। तो security, yes, shares are unsecured है, डिबेंचर मोस्ट सिक्योर सिक्योरिटी है, यस, मॉर्गेज करते हैं property. Charge on assets, charge on assets, charge button on करो, ऑन एसेट्स। जी हाँ, डिबेंचर में चार्ज ऑन असेट्स होता है, जबकि शेयर्स को कोई सिक्योरिटी होती नहीं, they are unsecured, risk है, ओनर है, राजा है। टाइम ऑफ इशू, जी हाँ, ये बिगिनिंग में इशू कर देते हैं और ये लेटर स्टेज पे इशू करते हैं। जी हाँ, सूटेबल, तो जिसको लॉन्ग टर्म फाइनेंस करना है वो शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करेगा, जिसको मीडियम टर्म इन्वेस्टमेंट या मीडियम टर्म में इन्वेस्टमेंट करना है वो डिबेंचर में इन्वेस्ट करेगा। लास्ट के दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कोई भी ऊपर नीचे लिख सकते हो, कोई कंपलसरी नहीं बेटा। नेक्स्ट है shares are classified into two type, equity share and preference share, जबकि डिबेंचर के क्लासिफिकेशन 2 4 मल्टीप्लाई बाय 2 मतलब टोटल 8 लिखना है। पहला लिखेंगे हम लोग बेटा register, bearer, secure, unsecure, redeemable, irredeemable, convertible, non convertible. ये ऊपर नीचे होगा तो चलेगा, convertible, non convertible, redeemable, irredeemable, register, bearer, secured, unsecured. ठीक है, तो आराम से ये 8 टाइप लिखने हैं, यहाँ पे 2 टाइप लिखने हैं, मार्क्स मिलेंगे। Position on the liquidation, liquidation मतलब होता है वाई एंड कब, सर दो पोजीशन है, issue position and liquidation position. Sir सुनिए ना, इशू दो पॉइंट याद रखना बेटा। यहाँ पे इशू कब होता है, तो एक बिगिनिंग में इशू होता है, यस, और वो कब है, लेटर स्टेज पे इशू होता है। और उसका उल्टा, जब कंपनी बंद होने जाती है ना, तब डिबेंचर पहले आ जाते हैं, हमारा पैसा दो, हमारा पैसा दो। मालिक बोले अपने को क्या टेंशन है भाई, कंपनी बंद हो रही है, बंद हो जाने दो, कर्जा चुका दो, बचा तो मैं लूंगा। तो शेयर होल्डर लिक्विडेशन में सबसे एंड में खड़े होते हैं, जबकि डिबेंचर होल्डर लिक्विडेशन में सबसे पहले खड़े होते हैं। और जब शेयर्स पैसे कलेक्ट करने की बारी आती कंपनी में, तो शेयर होल्डर पहले आते हैं, हम पहले देंगे, और डिबेंचर होल्डर बाद में आते हैं, सेफ्टी सिक्योरिटी देख के। ठीक है, चलिए देखते हैं पोजीशन ऑन लिक्विडेशन। तो on liquidation of the company share holder rank last. कब खड़े थे बेटा? एकदम लास्ट में। Debenture holder being as a creditor rank prior to share holder, share holder के पहले जाके खड़े हो जाएंगे, हमको पैसा दो। लिक्विडेशन मतलब वाइंडिंग अप, क्लोज डाउन। जी हाँ, जब कंपनी की गिरती हुई आ रही है, परिस्थिति खराब आ रही है, तो पैसे लेने को सबसे पहले डिबेंचर होल्डर खड़े हो जाएंगे और शेयर होल्डर सबसे लास्ट में खड़े होंगे। जब कंपनी शुरू हो रही है तो पहले शेयर होल्डर आएंगे, उसके बाद डिबेंचर होल्डर आएंगे। तो होप my dear student, ये Distinguish Between के 10 पॉइंट आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गए होंगे बेटा। होप सबसे पहले एक बार रिकॉल कर लेते हैं हमने बाहर क्या किया था सर। तो याद रखिए सर, यहाँ पे हमने बाहर किया है MNS, M for meaning, N for हमने यहाँ पे क्या पढ़ा है बेटा, तो एन फॉर हमने पढ़ा है नेचर, और एस फॉर हमने क्या पढ़ा है status. Meaning, nature and status fix रहेगा। MNS risky नहीं है यहाँ पे, रिस्की नहीं है यहाँ पे, हम लोग क्या लिखे रिटर्न, और रिस्की लिखना लिख सकते हो आप लोग, रिस्की लिखे, रिस्क शेयर्स में रिस्क क्या है बेटा हाई है, डिबेंचर में रिस्क क्या है लेस है। रिटर्न तो एक है रिडीमेबल है और एक है इररिडीमेबल है, तो इररिडीमेबल कौन है तो शेयर्स है, और रिडीमेबल कौन है तो डिबेंचर है, है ना। Return, yes, return on investment क्या मिलेगा, तो यहाँ पे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या मिलेगा बेटा, तो एक को रिटर्न में मिलेगा डिविडेंड और दूसरे को मिलेगा इंटरेस्ट। इसका फ्लक्चुएट है, उसका फिक्स्ड है। यस, रिटर्न है। फिर दो टी लिख देंगे, MNS is a risky party. जी हाँ, यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं पार्टी, तो यहाँ पे पार्टिसिपेट इन मैनेजमेंट लिखा है, पी फॉर पर्पस था वहाँ पे, यहाँ पे पी फॉर पार्टिसिपेट, तो पार्टिसिपेट जनरल मीटिंग में पार्टिसिपेट भी करेगा और वोटिंग भी करेगा, और वहां पे जनरल मीटिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते क्योंकि क्रेडिटर है, वोटिंग भी नहीं कर सकते क्योंकि क्रेडिटर है। ठीक है, तो यहाँ पे एक वर्ड आएगा अपना वोटिंग है। ठीक है, नेक्स्ट है अपना वो है बेटा टी, टाइम ऑफ इशू है और टाइप से, टाइम ऑफ इशू और टाइप। टाइम ऑफ इशू ये शेयर्स बिगिनिंग में इशू होते हैं, लेटर स्टेज पे क्या इशू होता है, डिबेंचर इशू होता है। टाइप्स हमने पढ़े, इक्विटी और प्रेफरेंस है, शेयर्स के दो टाइप है, इक्विटी और प्रेफरेंस। डिबेंचर के हमारे पास में 4 + 2 मतलब टोटल आठ टाइप है। पहला कन्वर्टेबल, नॉन कन्वर्टेबल है ना, register bearer, register bearer, secure, unsecured, right my dear student, secure, unsecured, register bearer, convertible, non convertible. और फिर हम लोग क्या लिखेंगे बेटा, हमारा लास्ट दो पॉइंट लिखेंगे और टोटल 8 पॉइंट हम लोग आराम से लिख देंगे। पहला register bearer, secure, unsecure, convertible, non convertible, right my dear student. Total 8 point है अपने पास में डिबेंचर के। इस तरह से हम लोग पूरा टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे, right my dear student. Register bearer, secure, unsecure, redeemable, irredeemable, convertible, non convertible. So yes, next most important distinguish हम देखने वाले हैं इस वीडियो में, वो है हमारा equity share and preference shares. But ये साल बोर्ड एग्जाम में जो Distinguish Between आने वाला है वो तो मैंने आपको बता दिया, शेयर्स और डिबेंचर या ओन कैपिटल या बोरोड कैपिटल का। टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस या फीचर्स ऑफ प्रेफरेंस शेयर बनती कोशिश, 8 मार्क का लॉन्ग क्वेश्चन बैठेगा, तो Distinguish Between में आने की संभावना थोड़ी कम है, बट नकारा जा सकता नहीं है मेरे दोस्तों। तो इक्विटी शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर्स का Distinguish Between पढ़ा रहा हूं, पर याद रखना ये आपको फीचर्स में हेल्प करने वाला है बेटा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 10 से 12 पॉइंट एक्सपेक्ट करते टीचर, एटलीस्ट आपका 4 मार्क का क्वेश्चन तो 8 पॉइंट तो कम से कम इक्विटी प्रेफरेंस और शेयर्स और डिबेंचर के Distinguish Between में लिखना ही लिखना है। चलिए शुरू करते हैं इस टॉपिक को। यस my dear student, यहाँ पे 3 मोस्ट इंपॉर्टेंट Distinguish Between अपने डिस्कस कर लिए। पहला था हमारा फिक्स कैपिटल वर्किंग कैपिटल, दूसरा था शेयर्स एंड डिबेंचर और तीसरा equity shares and preference shares. My dear student, let's start with the distinguish between of equity and preference shares. बहुत प्यारी लैंग्वेज में बहुत मोहब्बत से बता रहा हूँ। इक्विटी मतलब लड़के को याद कर लेना, प्रेफरेंस मतलब लड़कियों को दिमाग में रख लेना। यस, ये दोनों कॉन्सेप्ट को अगर ध्यान से देखोगे, लड़के के कैरेक्टरिस्टिक को और लड़कियों के कैरेक्टरिस्टिक को अगर आप प्रोनाउंस करने जाओगे, एक्सप्लेन करने जाओगे, तो हमारा ये टॉपिक बहुत आसानी से खत्म हो जाता है। जी हाँ, लड़के मतलब इक्विटी, लड़कियां मतलब प्रेफरेंस। यस, हर माँ की एक चाहत, पहला लड़का हो जाए फिर लड़की हो। जी हाँ, नकारते तो नहीं है लड़कियों से आज की तारीख में, दोनों इक्वालिटी पे, बट माँ की पहली ख्वाहिश अगर पूछी जाए तो लड़का ही होगा, इसको ठुकरा नहीं सकते हो आप। तो यस, पहले कंपनी इशू करती है इक्विटी शेयर्स, फिर कंपनी इशू करती है प्रेफरेंस शेयर्स। सर लड़के जो होते हैं, लड़के वो मम्मी के मगरमच्छ है, एक बार आ गए ना तो परमानेंट हो जाते हैं, कभी घर छोड़ के जाते नहीं है। वो घर तभी छोड़ते जब मरते हैं। जी हाँ, तभी छोड़ते जब मरते हैं। मम्मा का मगरमच्छ है, लंबे समय तक टिके रहेगा। हाँ, और लड़कियां जो होती है ना, प्यारी परी, पप्पा की परियां, ये पुर्र हो जाती है, जन्म के समय इसकी विदाई की तारीख तय हो जाती है। तो मैं बोलूँगा प्रेफरेंस जो होते हैं ना वो रिडीमेबल होते हैं, इक्विटी शेयर होते हैं जो इररिडीमेबल होते हैं। प्रेफरेंस जो होते हैं ना वो बेटा क्या होता है, शॉर्ट टर्म होता है, मीडियम टर्म भी होता है, जबकि इक्विटी होते हैं वो लॉन्ग टर्म और परमानेंट होते हैं। यस, जो इक्विटी होते हैं, जो लड़के होते हैं ना, वो रिस्क उठाने में कभी पीछे नहीं उठते।
यस, कहीं पे भी कूद जाते हैं, कहीं से पतंग तोड़ लेते हैं, कहीं पे भी दौड़ लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, इक्विटी is a high risk की, जबकि preference cautious in nature, not ready to take a risk. जी हाँ, लड़कों की जिंदगी कैसी होती है बेटा, फ्लक्चुएटिंग होती रहती है, बड़े दुख दर्द, बड़ी खुशियाँ, बड़े गम आते रहते जाते रहते। और भाई ये लड़कियाँ फिक्स विदाउट फ्लक्चुएशन। तो इक्विटी शेयर्स का जो कैपिटल है वो एप्रिसिएशन भी होगा और डेप्रिसिएशन भी होगा। प्रेफरेंस का ना एप्रिशिएट होता है ना डेप्रिशिएट होता है, they remain fix, non fluctuating. जी हाँ जी हाँ, ये सिंपल लॉजिक लगा लेना, आपके आराम से बेटा आराम से 10 पॉइंट कंप्लीट हो जाएंगे। जी हाँ, इक्विटी शेयर लड़के घर में मेंबरशिप ले लेते हैं, घर पे अधिकार ले लेते हैं, पप्पा को बोलते मेरा अधिकार दो, मेरा भी घर में राइट्स है, आपके बाद मैं ही मालिक बनूंगा, पहले से सपने देख लेता है। तो जी हाँ, इक्विटी शेयर कौन बन जाता है कंपनी का ओनर, अपनी प्रेफरेंस घर में मेंबर बन के रहती है। इक्विटी, जी हाँ, घर में जब भी कोई मीटिंग होगी तो भाई अपना वर्ड रखेगा, अपने वोटिंग रखेगा, अपने टॉपिक को रखेगा, अपना सजेशन दिया जाएगा। कुछ सालों बाद बहनों की शादी हो जाती है, बहन चली जाती है, फिर कभी अपने घर से मैं ससुराल से मैके में आती है और घर में अगर कोई डिस्कशन चालू है, कोई झगड़ा चालू है, कोई टॉपिक चालू है और बहन अपनी एडवाइस देगी तो बोलते भाई बोलता तू जा तेरे घर पे, तेरी एडवाइस तेरे पास रख, यहाँ पे नहीं बोलने का। बहन बोलते अरे मैं भी तो यहीं क्यों हूँ? बोलता नहीं तेरा घर अब वो है, you are a member not a owner, यहाँ पे वोटिंग मत करो, तेरे समय पे वोटिंग करना। इसको वोटिंग राइट नहीं है, इसको वोटिंग राइट है, है ना। तो बेटा बहुत सिंपल है, लड़के और लड़की को दिमाग में रखना, पप्पा का है ना, पप्पा की परिया, प्रेफरेंस, पी फॉर परिया, P for preference, P for priority. जी हाँ, लड़कियों को हरदम हम प्रायोरिटी देते हैं, फर्स्ट प्रेफरेंस देते हैं, पहला मौका पहला। लड़के बेचारे ऑलवेज लास्ट चांस, दुखी वाले पहले आप में रह जाते। तो इक्विटी ऑलवेज लास्ट चांस किस चीज में, तो डिविडेंड में और रीपेमेंट ऑफ कैपिटल में। Preference always get first chance in repayment of capital और डिविडेंड। याद रहेगा बच्चों। तो ये बहुत आसान लफ्जों में मैंने आपको इक्विटी और प्रेफरेंस को एक्सप्लेन कर दिया है। होप ये पूरा आंसर आप आसानी से लिख दोगे, चाहे फीचर्स में आए चाहे वो Distinguish Between में आए। ये जो स्टोरी मैंने आपको बताई है लड़के और लड़की की, लिख देना एग्जाम में, पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं टेक्निकल लफ्जों में, लिक्विड फॉर्म में तो मैंने आपको बाहर करवा दिया है, मजा आएगी पढ़ने में। चलिए पहले देखते हैं Meaning. जी हाँ, who is a boy, तो जो लड़की नहीं है वो लड़का है। Who is a equity, तो जो प्रेफरेंस नहीं है वो इक्विटी है। सिंपल लफ्जों में लिख देना। Let's see, equity shares का मतलब क्या है? शेयर्स are not, जो प्रेफरेंस शेयर नहीं है उसे इक्विटी शेयर कहते हैं। This share do not have Preferential right. जी हाँ, इक्विटी शेयर वो है जिसको कोई प्रायोरिटी नहीं मिलती है, कोई प्रेफरेंस नहीं मिलता है, कोई फर्स्ट चांस मिलता नहीं है for a payment of dividend और रीपेमेंट ऑफ कैपिटल। बेटा याद रखना, नो प्रायोरिटी। जी हाँ, लड़कों को पाव रोटी नहीं मिलती है, मक्खन मलाई मिलती है, तो प्रायोरिटी नहीं है, प्रेफरेंस नहीं है। किस चीज में? No priority in dividend, no priority in repayment of capital. इसका अपोजिट लिखेंगे, प्रेफरेंस शेयर वो शेयर है जिसे प्रायोरिटी मिलती है, प्रेफरेंस मिलता है, पहला मौका मिलता है, भीड़ में हट जाते हैं आप, आइए मैडम। जी हाँ, प्रायोरिटी मिलती है at the time of dividend and repayment of capital. जी हाँ, सिंपल लफ्जों में, इसे डिविडेंड और रीपेमेंट में प्रायोरिटी नहीं है, इसे डिविडेंड और रीपेमेंट में प्रायोरिटी है। जो प्रेफरेंस नहीं है वो इक्विटी है। याद रहेगा बच्चों, बहुत सिंपल Meaning बाहर करवा दिया मैंने आपको। चाहे ये फीचर्स में क्वेश्चन आए, और ये बार बोर्ड एग्जाम में मैं श्योर हूँ कि 8 मार्क का क्वेश्चन अगर आएगा तो प्रेफरेंस शेयर्स के फीचर्स या टाइप्स ऑफ प्रेफरेंस आना चाहिए बच्चों। नेक्स्ट, रेट ऑफ डिविडेंड। ये लड़का है, लड़के को रिस्क पसंद है, बोलता है कभी ज्यादा कभी कम, कभी खुशी कभी गम। ये तैयार है ज्यादा लेने को कम लेने को, जबकि लड़कियां फिक्स, ना ज्यादा ना कम, हमको हमारा दे दीजिए, फिक्स्ड। अपना पैसा लेती निकल लेती है। जी हाँ, पप्पा से झगड़ा करके। Equity share are giving dividend fluctuating rate. Sir fluctuating मतलब क्या बेटा? Ups and down, flexible, depending upon the profit of the company. Company में प्रॉफिट ज्यादा तो डिविडेंड ज्यादा, प्रॉफिट कम तो डिविडेंड कम, नो प्रॉफिट गम ही गम। जी हाँ, कभी ज्यादा कभी कम, कभी खुशी कभी गम भी हो सकता है। Preference share get the dividend fix rate, चाहे प्रॉफिट ज्यादा या प्रॉफिट कम, अगर प्रॉफिट है तो प्रेफरेंस शेयर्स को फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड मिलता है जो इशू करते समय डिसाइड हो जाता है। Is it clear? Preference को डिविडेंड कैसा है? फ्लक्चुएट, सॉरी इक्विटी को डिविडेंड कैसा है? फ्लक्चुएट, फिलिंग में आ सकता है। प्रेफरेंस को डिविडेंड कैसा है? Fixed. Third most important, yes, किसको वोटिंग राइट है, लड़कों के लड़की को? सर अगर घर का मैटर है ना तो लड़के को वोटिंग राइट है, पार्टिसिपेट राइट है, मैनेजमेंट राइट है, क्योंकि फ्यूचर में यही मालिक बनने वाला है। पप्पा के बाद यही घात लगा के बैठा है, मैं मालिक, मेरा अधिकार, मेरा घर। और इसको कितना भी पप्पा लतिया लतिया मारे, ये घर छोड़ के जाने वाला नहीं है। अपनी परिया चली जाती है बिना बोले। 15 साल, 20 साल, 25 साल के बाद विदाई पक्की है। ठीक है, चलिए मेरे दोस्तों, voting rights, equity share are enjoy normal voting rights. जी हाँ, इक्विटी को जनरल वोटिंग राइट्स है। They are participate in management of the company, क्योंकि कंपनी का ओनर है।
Equity share the real owner of the company. Sir preference share do not enjoy normal voting right. जी हाँ, इसको नॉर्मल वोटिंग राइट नहीं, जनरल वोटिंग राइट नहीं है। They can vote only on a matter of affecting their interest. जी हाँ, जब ये परियों को छेड़ा जाए तो उसकी मीटिंग लेंगे और वो वोटिंग करेगी, पर जनरल डिस्कशन में ये पार्टिसिपेट करते नहीं है। जी हाँ, इनके पर्सनल इंटरेस्ट को अफेक्ट हुआ तो वोटिंग करेंगे, नहीं तो नहीं। रिटर्न ऑन कैपिटल, जी हाँ, रिटर्न के नाम पे दोनों को डिविडेंड ही मिलेगा, पर याद रखना बेटा, यहाँ पे याद रखना डिविडेंड एक को फिक्स मिलेगा और दूसरे को प्रेफरेंस को फिक्स मिलेगा, इक्विटी को फ्लक्चुएट मिलेगा। इनका पैसा रिटर्न ऑफ कैपिटल, इनका पैसा रिफंड कब कर दिया जाता है? तो सर ये मम्मी का मगरमच्छ है, कभी घर छोड़ के जाने वाला नहीं, तो जब कंपनी बंद होगी ना तभी इसका पैसा रिफंड मिलेगा। और प्रेफरेंस को उसका पैसा ड्यूरिंग the life time में दे दिया जाता है। तो एक याद रखना बेटा, equity share get repayment at the time of winding up, जब कंपनी बंद होगी तब, at the time of winding up, जब कंपनी बंद होगी तब रिफंड मिलेगा। और यहाँ पे चलते चलते, जी हाँ, जब तक कंपनी चल रही है तब तक ही इसके पैसे रिटर्न कर दिया जाता है। Before winding up during the life time, before winding up during the life time preference का पैसा दे दिया जाता है। Equity capital can not return, यहाँ पे देखना, can not return during the life time of the company. Company जब तक चल रही है तब तक इसे इसका पैसा रिटर्न नहीं दिया जाता। A company can issue redeemable preference shares and which can be repaid during the lifetime of the company. तो एक बोलेंगे not during the lifetime, यहाँ पे लिखेंगे during the lifetime of the company, जब तक कंपनी चल रही है उस बीच में इनका पैसा रिटर्न कर दिया जाता है, ठीक है। And last nature of capital, तो ये बेटा रिस्की नेचर है और ये कैसा है बेटा, सेफ है, ठीक है। तो आसान लफ्जों में 5 पॉइंट को रिटर्न एक बार रिकॉल कर लेते हैं। Meaning, तो those who are not preference known as equity, those who not enjoy priority, preference नहीं मिलता है वो equity, priority in the time of the dividend, priority in the time of repayment of capital नहीं मिलता है, उसे इक्विटी कहते हैं। जिसको प्रायोरिटी मिलती है, जिसको प्रेफरेंस मिलता है at the time of dividend and repayment of capital known as a preference capital. Sir rate of dividend, तो इक्विटी को रेट ऑफ डिविडेंड क्या बेटा, फ्लक्चुएटिंग रेट है, यहाँ पे डिविडेंड कैसा है, फिक्स रेट है बेटा। वोटिंग राइट्स, तो equity shareholder are the owner of the company and they enjoy general voting right and participate in management, जबकि preference share holder not give their vote in general meeting, they give vote only at the time of affect their interest. Return on capital, जी हाँ, इक्विटी का capital during the life time बेटा, during the life time return नहीं होता है, जबकि प्रेफरेंस का पैसा during the life time repayment कर दिया जाता है।
Yes, nature of capital, तो equity is a risky nature, है ना, लड़कों को रिस्क उठाने की आदत है, जबकि preference is a safe and suitable. Yes, capital. Nature of investors, जहां बेटा अगर ये कैपिटल ही रिस्की इन नेचर है, रिस्की कैपिटल है, तो यहाँ पे इन्वेस्टर भी कौन सा होगा बेटा, रिस्की इन्वेस्टर होगा। ये बेटा कौन सा कैपिटल, सेफ कैपिटल है, तो यहाँ पे जो इन्वेस्टर होगा वो भी कॉशियस इन नेचर होना चाहिए या होता है। The nature of invest, पहले लिखा है नेचर ऑफ कैपिटल, तो nature of capital है रिस्की कैपिटल, यहाँ पे preference is a safe capital with that stable them. Yes, nature of investment या इन्वेस्टर, तो nature of investor is a ready to take a risk. Equity share जो होता है वो ready to take a risk होता है, जबकि प्रेफरेंस शेयर होता है वो होता है जो कॉशियस अबाउट the safety, जी हाँ, जिसको अपनी सेफ्टी की परवाह है, जी हाँ, इन्वेस्टमेंट करने के लिए। ठीक है, 6 पॉइंट इजीली समझ गए बेटा आपको। आगे के 6 पॉइंट और डिस्कस कर लेते हैं आराम से। ठीक है सर, याद रखो जो चीज़ रिस्की होती है ना उसकी प्राइस ऑलवेज कम होती है। ऐसे भी लड़कों की इज्जत कमी है, वैल्यू कमी है। प्रेफरेंस बहुत सेफ होती है, सिक्योर होती है, डिसिप्लिन में होती है, इसीलिए इसकी प्राइस हाई होती है, रिस्पेक्ट ज़्यादा होती है। तो याद रखना प्रेफरेंस शेयर्स की जो फेस वैल्यू है वो ऑलवेज प्रेफरेंस, इक्विटी की जो प्रेफरेंस, इक्विटी शेयर्स की जो फेस वैल्यू है वो प्रेफरेंस से ऑलवेज कम होती है, जबकि प्रेफरेंस शेयर्स की वैल्यू इक्विटी से ऑलवेज हाई होती है और मल्टीप्लाई बाय 100 होती है। ध्यान रखना बेटा, 100 और multiply by 100। Preference equity share, face value of the equity shares generally 1 रुपया भी हो सकती है, 10 भी हो सकती है और 100 भी हो सकती है, बट रिलेटिवली लो होती है। प्रेफरेंस ऑलवेज क्या होती है, कम होती है, जबकि face value of the preference shares is relatively higher and 100 और मल्टीप्लाई बाय 100 हो सकता है। Right and issue of bonus, जी हाँ, मेवा खाने वाला वही होता है जो रिस्क उठाता है। तो याद रखना जो भी कंपनी में इशू राइट्स है, जो भी बोनस राइट्स है, जो भी मैनेजमेंट राइट्स है, जो भी पार्टिसिपेट राइट्स है, वोटिंग राइट्स है, ये सब अधिकार किसके पास होते हैं, इक्विटी शेयर होल्डर के पास होते हैं, because they are the owner and risk taker. ठीक है, तो equity share holder are entitled to get the bonus and right issue, जबकि प्रेफरेंस को ना बोनस देते ना राइट इशू देते, not eligible for bonus and not eligible for right issue. ठीक है बेटा, अब बेटा सिंपल वर्ड्स में याद रखो तो फिर से एक वर्ड लेते हैं अपन, risk. Equity share are subject to higher risk, अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। Preference share are subject to less risk, और आंसर लिखना है क्यों हाई रिस्क है, because यहाँ पे डिविडेंड क्या है, फ्लक्चुएटिंग है, और रीपेमेंट ऑफ कैपिटल कब मिलेगा, at the time of winding up, not during the life time. इसको ड्यूरिंग the life time पैसा मिलने वाला नहीं है, इसके लिए यहाँ पे रिस्क ज्यादा है। जबकि यहाँ पे क्या बेटा, because of fix rate of dividend and repayment of capital, repayment of capital is during the life time हो जाता है।
कैपिटल एप्रिसिएशन, जी हाँ, इक्विटी की मार्केट वैल्यू क्या होती है बेटा? फ्लक्चुएट होती है depending on the performance of the company, जबकि प्रेफरेंस की मार्केट वैल्यू क्या रहती है? फिक्स। Let's see capital कैसा होता है। कैपिटल की वैल्यू 1 रुपए का शेयर्स, जी हाँ 1 रुपए का शेयर्स 1000 पे भी जा सकता है, लाख पे भी जा सकता है, ये जितने का लिया उतने का रहता है। Market value of the equity shares increase with prosperity. Prosperity का मतलब था बेटा ग्रोथ, जी हाँ, of a company, it lead to increase in a value of the share. जितनी कंपनी की ग्रोथ होगी उतना इक्विटी शेयर्स की वैल्यू भी ग्रो करेगी, कैपिटल की वैल्यू भी बढ़ेगी। Market value of the preference share does not fluctuate, there is a no possibility of capital appreciation. जी हाँ, मार्केट वैल्यू फ्लक्चुएट नहीं होती है प्रेफरेंस की, इसकी वैल्यू फ्लक्चुएट होती है। टाइप्स ऑफ इक्विटी शेयर्स, जी हाँ टाइप्स ऑफ दो है यहाँ पे, नॉर्मल वोटिंग राइट है और डिफरेंशियल वोटिंग राइट है, जबकि यहाँ पे फिर से डिबेंचर की तरह चार है, cumulative, non cumulative, convertible, non convertible, participate, non participate, redeemable, irredeemable. फिर से बता दूं, cumulative, non cumulative, convertible, non convertible, participate, non participate, redeemable, irredeemable. जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे हम हमारा एक और Distinguish Between खत्म करने जा रहे हैं बेटा। होप आपको ये समझ में आ रहा होगा और पूरे 11 के 11 पॉइंट आप बाहर कर चुके हो, ठीक है। MNS risky party, time पे वोटिंग करना है, सिक्योरिटी, सेफ्टी और टाइप्स मिल जाएगी आपको, ठीक है। सिंपल है, बाहर किया हुआ हमने आराम से। And next and most important distinguish between बनता है हमारा ओन कैपिटल, बोरोड कैपिटल। यहाँ जी हाँ, ये बार बोर्ड एग्जाम में या तो शेयर्स और डिबेंचर बैठेगा या तो ओन कैपिटल और बोरोड कैपिटल बैठेगा। और मैंने शेयर्स और डिबेंचर पढ़ाते समय आपको बोला शेयर्स को माइंडसेट रखना ओन कैपिटल, और डिबेंचर से जो पैसा मिलता है उसे बोरोड कैपिटल कहते हैं। और यहाँ पे आपको शेयर होल्डर और डिबेंचर होल्डर को ही एक्सप्लेन करना है, तो शेयर होल्डर डिबेंचर होल्डर आ सकते हैं, ओन कैपिटल बोरोड कैपिटल बोल सकते हैं, ठीक है, और शेयर्स और डिबेंचर भी आ सकता है। ये तीन में से कोई एक, मतलब तीनों का मतलब तो एक ही है, खाली नाम अलग अलग है, है ना। ब्रह्मा विष्णु महेश, नाम काम अलग नहीं है, एक ही काम है, सुरक्षा करना। नाम अलग अलग है पर नेचर से एक ही है लोग, ये याद रखो बेटा। Let's see, own capital and borrowed capital है। सिंपल क्वेश्चन है, आपको बहुत इजीली यहाँ पे कंप्लीट किया है, आप आराम से लिख सकते हो। 7 से 8 पॉइंट आपके आंसर्स में, सिंपल सिंपल वर्ड लिखो। देख लेते हैं फिर से, MNS तो अपनी एकदम बहुबाली हथियार है आपके, Meaning, सोर्सेस एंड नेचर, ये तीन तो ठोक ही देना अपने को एग्जाम में जाके। यस, ओन कैपिटल, ये ईट लिखा है तो यहाँ पे ईट मत पढ़ो बेटा। एक मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, जब भी आप प्रोनाउन पढ़ते हो ना, इसको मतलब प्रोनाउन नाउन के जगह पे यूज होने वाली चीज है, तो जैसे कि मुझे बोलना है बार बार ओन कैपिटल, तो मेरी जुबान थक जाती है, तो मैं जुबा केसरी नहीं लेता हूँ, मैं ईट लगा देता हूँ, इज लगा देता हूँ, ए तो वो हटा दो भाई, सीधा सीधा लिखो own capital is that capital which is contributed by dash, ओन कैपिटल कौन कंट्रीब्यूट करता है भैया? ओन कैपिटल कंट्रीब्यूट करता है शेयर होल्डर। जी हाँ, जब शेयर होल्डर पैसा कंट्रीब्यूट करता है उसे ओन कैपिटल कहते हैं, और जब क्रेडिटर या डिबेंचर होल्डर पैसा इन्वेस्ट करता है उसे बोरोड कैपिटल कहते हैं। तो borrowed capital is a capital which is borrow from creditor, it is called as a debt capital, loan capital और बोरोड कैपिटल। ठीक है, वो पैसा जो क्रेडिटर से आता है उसे बोरोड कैपिटल कहते हैं, वो पैसा जो शेयर होल्डर से आता है उसे हम लोग ओन कैपिटल कहते हैं। सोर्सेस क्या क्या है, क्या बेच के पैसे आएंगे? तो भाई शेयर ओन कैपिटल कहाँ से आएगा? तो ओन कैपिटल इशू ऑफ क्या करेंगे, शेयर्स। जब हम शेयर इशू करके पैसा लेते हैं, चाहे वो इक्विटी शेयर बेचो चाहे आप प्रेफरेंस शेयर बेचो, वो बेच के जो पैसे आएंगे उसे हम ओन कैपिटल कहते हैं। और डिबेंचर, बॉन्ड्स, डिपॉजिट्स, तो यहाँ पे देखते हैं borrowed capital can collected by way of issue of debenture, fixed deposits, loan from bank and financial institution. तो डिबेंचर, डिपॉजिट्स और लोन इशू करके जो भी पैसा आता है उसे बोरोड कैपिटल कहते हैं। शेयर्स इशू करके जो पैसा आता है उसे ओनर्स कैपिटल कहते हैं। अब याद रखो ये परमानेंट होगा और ये टेम्पररी होगा, इसके ऊपर हमें डिविडेंड देना पड़ेगा, उसके ऊपर हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ये सेफ है और बेटा ये थोड़ा रिस्की है और वो क्या है, सेफ। Let's see, देख लेते हैं। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, अभी बोला मैंने आपको बेटा रिटर्न क्या दोगे, तो शेयर होल्डर है, कंपनी के ओनर है, ओनर से पैसा लिया है तो प्रॉफिट में पार्टिसिपेट कराएंगे, और जब प्रॉफिट का हिस्सा देंगे उसे कहते हैं डिविडेंड। भाग दे रहे हम प्रॉफिट का एक हिस्सा दे रहे, डिविडेंड दे रहे। तो yes, the share holder get the dividend, और वो डिविडेंड इनकम फिक्स भी हो सकती है, फ्लक्चुएट भी हो सकती है। Rate fluctuating in case of equity shares और fix in case of the preference shares. Yes, dividend fix भी हो सकता है, फ्लक्चुएट भी हो सकता है। अगर डिविडेंड इक्विटी को देना है तो फ्लक्चुएट होगा, अगर डिविडेंड प्रेफरेंस को देना है तो फिक्स होगा। जबकि बोरोड कैपिटल में ऑलवेज एक ही चीज देनी है, जब आप उधार लेते हो तो आपको इंटरेस्ट पे करना होता है और इंटरेस्ट ऑलवेज फिक्स रेट होता है, और interest is not related with the profit. Company में प्रॉफिट हो या ना हो आपको इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट स्टेटस, जो ओन कैपिटल कलेक्ट करते हैं, जो ओन कैपिटल कलेक्ट करते हैं तो ओन कैपिटल देने वाले को कंपनी का ओनर्स कहते हैं, जबकि बोरोड कैपिटल में जो बोरोइंग देता है उसे क्रेडिटर कहते हैं। तो share holder are the dash of the company, owner of the company, debt holder are the dash of the company, creditor of the company. तो इन शॉर्ट में बेटा याद रखना आपका वो शेयर्स और डिबेंचर का डिस्टिंग बिटवीन उन्होंने रिपीट करवाया है, ध्यान रखना। वोटिंग राइट्स, जी हाँ, अगर मैं बोलूँ ओन कैपिटल कलेक्ट किया है तो ओन कैपिटल देने वाले को ओनर कहते हो, ओनर को वोटिंग राइट होते हैं, मैनेजमेंट राइट होते हैं, पार्टिसिपेशन राइट्स होते हैं। जबकि क्रेडिटर कंपनी के क्रेडिटर है, इसको कोई जनरल वोटिंग राइट्स नहीं है, कोई पार्टिसिपेशन मैनेजमेंट नहीं है।
तो they are the equity share holder, enjoy the normal voting right, they are the creditor, do not enjoy the voting rights and participate management कभी नहीं होता है, जनरल मीटिंग में नहीं बुलाते उनको। रीपेमेंट ऑफ कैपिटल, जी हाँ, इनका रीपेमेंट बेटा क्या है बेटा, तो share holder do not enjoy priority over a creditor. जी हाँ, प्रायोरिटी, चाहे तुम प्रेफरेंसेस की बात करो चाहे तुम इक्विटी की, इक्विटी तो बेचारा लास्ट में खड़ा होता है, लड़का होता है पीछे खड़ा रहता है, है ना। प्रेफरेंस थोड़ी सी आगे आ जाती है कि मुझे पैसा चाहिए कंपनी बंद होने के पहले, during the life time, but उससे भी आगे आके खड़ा होता है क्रेडिटर, बाजू वाले अंकल, क्रेडिटर बाजू वाले अंकल, अगर पैसा नहीं, if you fail to pay I sell my assets. जी हाँ, सिंपल लॉजिक लगता है, if you fail I can sell your asset, इसीलिए इसका पैसा सबसे पहला देना पड़ता है। तो creditor get the priority over the share holder in case of the return of principal at the time of winding up. जब भी कंपनी बंद होने वाली होती है तो सबसे पहले पैसे हम क्रेडिटर को चुकाते हैं, उसके बाद बचा तो प्रेफरेंस शेयर्स को, उसके बाद बचा तो इक्विटी शेयर्स को दिया जाता है। चार्ज ऑन असेट्स, जी हाँ भाई, शेयर होल्डर है कोई असेट्स पे चार्ज नहीं करते, रिस्क उठाते, बिंदास घूमते, बोलता पैसा मिला तो ठीक, नहीं मिला तो ठीक। तो yes, share holder do not have any charge on assets, जबकि debenture holder are the most secure security, they can charge on assets of the company and if you fail they can sell. So hope my dear student, MNS risky party with their object, MNS risky party, yes, voting करना है एट the time और टाइप ऑफ इशू याद रख लेना बेटा। ये सिंपल Distinguish Between है, पहले दो चैप्टर के पूरे Distinguish Between इस वीडियो में आपको मिल गया है। होप आपको ये Distinguish Between अच्छा लगा हो, बाहर हो गए हो। प्लीज कमेंट करना नहीं भूलना, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना और शेयर करना नहीं भूलना मेरे दोस्तों। आने वाले वीडियो में ऐसे और भी बहुत सारे Distinguish Between में देने वाला हूँ आपको, और Distinguish Between के पूरे 12 के 12 मार्क्स आप स्कोर कर जाओगे, 12th में पास नहीं स्कोर कर जाओगे। Thank you so much my dear student watching such video.